हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और जैसा कि आपको पता है जो CITS का जो काउंसलिंग था, इन्फॉर्मेशन आपको पहले ही मिल गई थी कि उसकी जो काउंसलिंग है वो 16 तारीख से शुरू होनी है। तो उसका जो लिंक है वो एक्टिवेट होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं CITS 2020 admission counselling round one link activated. ठीक है, तो आपको यहाँ पे मैं थोड़ा सा प्रोसीजर बता दूंगा कि किस तरीके से अप्लाई करना है, क्योंकि आप लोग कैफ़े वाले के पास डायरेक्ट जाते हैं तो वहाँ पे वो थोड़ी बहुत मिस्टेक कर देता है। ठीक है, तो अगर आपके पास मोबाइल है तो आप मोबाइल से भी ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखिएगा कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या प्रोसेस है, वो पूरा पूरा प्रोसेस मैं जो है आपको करके बताऊंगा। तो लास्ट तक ये वीडियो देख लीजिए, उसके बाद जाइए आप अप्लाई करिए। तो आइए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो है लॉगिन कर लेता हूँ कि जिसका, जिस छात्र का मुझे जो है यहाँ पे ये अप्लाई करना है तो उसको मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप यहाँ पे क्या-क्या जो है read help document before apply the how to and instruction, यानी कि कैसे अप्लाई करना है, तो आप इसको यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करके पढ़ सकते हैं। तो आइए मैं उनका जो है अकाउंट जो है लॉगिन कर लेता हूँ मेल आईडी और मोबाइल डालकर। तो देखिए मैंने यहाँ पे जो है एक अकाउंट को जो है लॉगिन कर लिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इनका ट्रेड है वो फिटर है ये, ठीक है, जेंडर इनका मेल है, कैटेगरी जनरल है और इन्होंने कितने मार्क्स लाए हैं, 50 मार्क्स जो है इनके आए हैं। तो यहाँ पे जब आप ऊपर देखेंगे तो आपको यहाँ पे, यहाँ पे मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस जो है मिलेंगे। ठीक है, पहला ऑप्शन मिलेगा रीसेलेक्ट सेंटर अगेन, ठीक है, और दूसरा ऑप्शन मिलेगा पे काउंसलिंग फीस नाउ। अगर आपने कहा एक बार सेंटर सेलेक्ट नहीं किया है तब भी आपको यही ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, और यहाँ पे काउंसलिंग फीस कैसे पेड करनी है तो उसके लिए जो है आप इंस्ट्रक्शन यहाँ पे पढ़ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये भी लिखा है कि pay fees now and avoid last minute rush, if paid already please ignore this. यानी कि सबसे पहला काम आपको क्या करना है, थोड़ा बहुत देख लेने के बाद सेंटर वेंटर सेलेक्ट करने के बाद फीस पेमेंट वाला काम कर देना है, क्योंकि जो है समय कम है तो लास्ट समय में क्या हो सकता है आपका जो पेमेंट है वो अटक सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं आपको देखता दिखाता हूँ कि आपको जो चॉइस करना है वो कैसे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे जो आपको रीसेंटर रीसेलेक्ट सेंटर्स अगेन, इस पर क्या कर देना है, इस पर क्लिक कर देना। तो देखिए जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा आपके पास इस तरह के जो है ऑप्शंस खुल के आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपके पास ऑप्शन आ जाएगा select choice one, select choice two, select choice three, four, five. जैसा कि आपको पहले भी पता है कि पांच जो है कॉलेज आपको चुनने हैं। तो यहाँ पे जो भी आपका फर्स्ट चॉइस है उसमें आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जितने भी पांच कॉलेज सेलेक्ट करने हैं वो जो है आपको सेलेक्ट कर लेने हैं। तो सबसे पहले देखिए सेलेक्ट वन, यानी कि फर्स्ट प्रायोरिटी पे देखिए यहाँ पे सेलेक्ट वन चॉइस है। यहाँ पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे जितने भी, अब देखिए यहाँ पे वही कॉलेज खुल के आएंगे जिस कॉलेज में आपका ट्रेड अवेलेबल रहेगा। ठीक है, तो आपको उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए अब फिटर के क्या है, फिटर लगभग हर जो है कॉलेज में अवेलेबल होता है। तो यहाँ पे देखिए वही कॉलेज जो है खुल के आ गए हैं जिस ट्रेड से आपने अप्लाई किया है। ठीक है, फिर भी अगर आप अपनी तसल्ली के लिए देखना चाहें तो अपना जो प्रॉस्पेक्टस है उसको ज़रूर देख लीजिएगा। प्रॉस्पेक्टस डाउनलोड का करने का तरीका मैंने बताया हुआ है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा इस वीडियो का, तो आप जाके वहां से प्रॉस्पेक्टस कैसे डाउनलोड करना है देख सकते हैं और किस कॉलेज में आपकी कितनी सीट है वहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए फर्स्ट चॉइस में इनको क्या चाहिए, इनका नंबर बहुत कम है लेकिन इनको क्या चाहिए, कानपुर चाहिए। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट चॉइस में मैं यहाँ पर कानपुर अप्लाई कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर है कि कानपुर, तो यहाँ पर कानपुर मैं अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट चॉइस में इनका क्या हो गया, कानपुर। अब दूसरे चॉइस में इनको क्या चाहिए कि भैया अगर कानपुर मिलता है तो ठीक है, नहीं तो मैं बहुत दूर नहीं जाना चाहता हूँ, तो मुझे लखनऊ आप कर दो। तो दूसरे नंबर पर मैं देखिए इनका जो ITUT Lucknow है, यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा ये वाला जो है, तो यहाँ पे देखिए दूसरे नंबर पर मैं इनका लखनऊ डाल देता हूँ। तीसरे नंबर की बात करें तो तीसरे नंबर पर मैं इनका जो है कोई भी NSTI डाल देता हूँ, NSTI में यहाँ पे हावड़ा डाल देता हूँ, ठीक है। चौथे नंबर पर मैं क्या भर देता हूँ, चौथे नंबर पर मैं इनका मुंबई भर देता हूँ। और पांचवें नंबर पर इनको क्या चाहिए, चेन्नई, तो मैं चेन्नई यहाँ पे भर दूंगा। देखिए चौथे नंबर पर इनका NSTI Mumbai हो गया और पांचवें नंबर पर मैं यहाँ पे चेन्नई भर देता हूँ, ठीक है। इन पांच चॉइस को जो है भरने के बाद, ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा आप बड़ा करके देख लीजिए, यहाँ पे देख लीजिए पांच चॉइसेस जो है मैंने भर दी हैं, NSTI Kanpur, ITUT Lucknow, NSTI Howrah, NSTI Mumbai और लास्ट में क्या है, NSTI Chennai, ठीक है। इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट पर क्लिक करना है, ठीक है। तो सबमिट पर क्लिक करते समय आपको घबराना नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर आप सबमिट कर देंगे तो आप चेंज नहीं कर पाएंगे। दो दिन का आपको समय दिया गया है काउंसलिंग का, तो दो दिन के अंदर अगर आप अपनी चॉइस चेंज भी करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। लेकिन सबमिट करने पर होगा क्या, जैसे ही आप सबमिट करेंगे वैसे ही आपके सामने क्या खुल के आएगा, एक नया पेज खुल के आएगा। देखिए इस तरीके से, ठीक है, नया पेज ये खुल के आएगा। तो जैसे मान लीजिए जो भी आपकी फर्स्ट चॉइस है, ठीक है, जैसे जनरल कैटेगरी है तो जनरल कैटेगरी की जो है 28 सीट है कहाँ पर, NSTI Kanpur में। तो कितनी सीट है वहाँ पे वो आपका दिखाएगा और यहाँ पे आपका कोटा दिखाएगा। कोटा यहाँ पे इनका not available है। क्यों? क्योंकि ये जनरल कैटेगरी के छात्र हैं। अभी मैं आपको अदर जो है छात्र का भी दिखाऊंगा करके, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है इनका जो है ये कोटा इनका जन कोई इनका कोटा नहीं है, क्योंकि ये OBC, SC, ST, IWS category से बिलोंग नहीं करते हैं, इसलिए यहाँ पे इनका जो कोटा है वो not available दिखा रहा है, ठीक है। और जनरल की 28 सीट है यहाँ पर कानपुर में। और दूसरे पे अगर आपको देखना है तो यहाँ पे pay counselling fees to change and check, यानी कि अब देखिए क्या करना है कि अगर दूसरे, तीसरे और चौथे नंबर की आप चॉइस का ये जो है देखना चाहते हैं कि कितनी सीट है और आपके कोटे की कितनी सीट है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, काउंसलिंग फ़ीस जो है पेड करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप फर्स्ट प्रायोरिटी में रख के या काउंसलिंग फ़ीस पे करके ये चेक कर सकते हैं कि किस कॉलेज में आपके कैटेगरी की कितनी सीटें हैं, ठीक है। तो ये था, इस तरीके से आप करेंगे। और जब आप submit, final submit, सब फाइनल सबमिट यानी कि इसी पे अगर छोड़ देंगे तो दो दिन बाद ऑलरेडी आपका यही चॉइस जो है सबमिट हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप चेंज करना चाहें तो दो दिन के अंदर इस जो आपने चॉइस दिया है इसको चेंज भी कर सकते हैं। और अगर इसमें कोई चेंज नहीं करेंगे तो लास्ट टाइम पे यही जो, यानी कि दो दिन के बाद, दो दिन का आपको समय दिया गया है, दो दिन के बाद यही जो है फाइनल मान लिया जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अपनी चॉइस सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब आइए थोड़ा सा फीस, जो काउंसलिंग फीस का इंस्ट्रक्शंस है उसको हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। काउंसलिंग फीस का देखिए जो इंस्ट्रक्शंस है उसको यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है काउंसलिंग फीस का इंस्ट्रक्शंस ये, तो इसको देखिए, आइए इसको मैं ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। थोड़ा आप जो है पे काउंसलिंग फीस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब जैसे ही आप पे काउंसलिंग फीस पे पे जो है करेंगे तो इस तरीके का ऑप्शन जो है आपके सामने खुल के आ जाएगा। सभी आपका डाटा आएगा, जो है आपका नाम आ जाएगा, एड्रेस वगैरह सब आ जाएगा, ठीक है। तो ये सभी आपको चेक कर लेना है एक बार। और उसके बाद आपको यहाँ पे जो है, जो यहाँ पे गाइडलाइंस दी है उसको जो है पढ़ लेना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रस्थान भुगतान बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न, यानी कि आपके मन में क्या जो है प्रश्न आते हैं बार बार, उसको यहाँ पे जो है कवर किया गया है। तो यहाँ पे इसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहला इंस्ट्रक्शन क्या है, पहला इंस्ट्रक्शन है यदि भुगतान किया जा चुका है तो फिर से मत कीजिए, कृपया प्रतीक्षा कीजिए, यह विवरण आपके यूजर डैशबोर्ड पर 48 घंटों के भीतर अपने आप अपडेट हो जाएगा। यानी कि आपने अगर आपने पेमेंट कर दिया है, ठीक है, अगर आपने पेमेंट कर दिया है, ठीक है, तो अगर अपडेट नहीं हुआ है तो आपको फिर से पेमेंट नहीं करना है, वो 48 घंटों के अंदर क्या होगा, फिर से खुद ही अपडेट हो जाएगा, ठीक है। दूसरा देखिए यहाँ पे क्या है कि भुगतान के पंजीकरण के पश्चात पुष्टिकरण रसीद उम्मीदवार की पंजीकृत ईमेल आईडी पर सीसी एवेन्यू से भेजी जाएगी। यदि आपको ईमेल मिलती है तो आपके भुगतान की पुष्ट हो पुष्टि हो गई है, यानी कि अगर आपको ईमेल मिल गई है तो इसका मतलब आपका भुगतान हो गया है, ठीक है। और रसीद भी जो है आपके मेल पे भेज दी जाएगी। लेकिन आप जैसे ही फीस पेमेंट करेंगे तो उसके बाद एक रसीद प्रिंट आउट होने का भी ऑप्शन आएगा, तो आपको वो प्रिंट आउट भी निकलवा लेना है। ध्यान से मेरी बात सुनिएगा कि जैसे आप इस पर पे नाउ पर क्लिक करेंगे आपको पेमेंट के बाद एक रसीद जनरेट होगी। मेल वाली रसीद तो है ही जो भेजी जाएगी, लेकिन जो रसीद पेमेंट के बाद जनरेट होगी उसका प्रिंट आउट आपको निकलवा लेना है, या अपने अगर मोबाइल से कर रहे हैं तो अपने पास सेव कर लेना है ताकि आप उसका बाद में प्रिंट आउट निकलवा सकें, क्योंकि जब आप प्रोविजनल एडमिशन लेने जाएंगे तो वहाँ पे वो रसीद आपको प्रस्तुत करनी होगी, ठीक है। अगला देखिए इंस्ट्रक्शन क्या है कि यदि अदायगी पुष्टिकरण यानी कि फीस पेमेंट का जो पुष्टिकरण है वो सफल प्रदर्शित नहीं होता है तो यह माना जाएगा कि भुगतान नहीं हुआ है और भुगतान के पुष्टिकरण न होने की जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी। तो अच्छे से पेमेंट करिएगा, थोड़ा नेटवर्क वगैरह देख लीजिएगा ताकि आपका पेमेंट जो है अटके ना, क्योंकि इन इन्होंने कह दिया कि इनकी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट जो है इंस्ट्रक्शन है क्या, भुगतान के बाद अपने ब्राउज़र को तब तक बंद ना करें जब तक कि पेमेंट हो ना जाए, ठीक है, जब तक कि रसीद जो है आपको हो ना जाए। तो इस तरीके से इतने जो इंस्ट्रक्शंस है वो आपको क्या रखने हैं, वो आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए ये जो सभी डाटा जो है आपका खुल के आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको जो टिक मार्क ये दिखा है, I know this fees of participate counselling for CITS is not refundable. देखिए आप इन्होंने यहाँ से आपसे कहवा लिया कि जो फीस है वापस नहीं होगी। बहुत लोग का कमेंट आ रहा है कि अगर मेरा एडमिशन नहीं होता है तो फीस वापस नहीं होगी, फीस वापस होगी या नहीं, तो भैया एडमिशन हो चाहे ना हो, अगर एडमिशन होता है तो आपका कॉलेज फीस के साथ एडजस्ट हो जाएगा, और अगर एडमिशन नहीं होता है तो ये फीस आपकी वापस नहीं होगी। इन्होंने यहाँ पे लिख दिया है, तो आप इस पर जो है इसको जो इस पर टिक कर देना है कि हाँ ये चीज़ मैं जानता हूँ कि मेरी फ़ीस जो है नॉन रिफंडेबल है, ये वापस नहीं होगी। इसके बाद आपको पे नाउ पे जो है क्लिक कर देना है, ठीक है। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद जो नया गेटवे खुल के आएगा उससे आपको पेमेंट कर देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सभी चीज़ें आपको लिख के आ गई, निमी का ऑफिशियल ये पोर्टल खुल के आ गया है, ठीक है। ऑर्डर अमाउंट देखिए एक हज़ार रुपये है, ठीक है। और ये यहाँ पे सब आपका डिटेल खुल के आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सब आपका डिटेल खुल के आ जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जिससे पेमेंट करना चाहें तो यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए डेबिट कार्ड जो है सेलेक्ट करना है आपको। यहाँ पे देखिए कोई भी जो है Maestro debit card, ICICI bank का debit card, master card debit card, ठीक है, रुपे डेबिट कार्ड या वीज़ा डेबिट कार्ड को ये लोग क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। तो इन पांच जो है डेबिट कार्ड अगर आपके पास कोई है, नॉर्मली सभी के पास रुपे या वीज़ा का डेबिट कार्ड होता है, तो आप वहां से जो है आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। तो ठीक है, जैसे मैंने रुपे पे कार्ड जो है सेलेक्ट कर लिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कार्ड नंबर भरना है, एक्सपायरी डेट मंथ ईयर भरना है और सीवीवी जो तीन अंक का कोड आपके पीछे लिखा रहता है आपको उसको भरना है और यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है और अपना पेमेंट जो है कर लेना है। यहाँ पे कोई टैक्स वगैरह नहीं दिखा रहा है कि कोई टैक्स लगेगा, मे भी आपका हो सकता है दस बीस रुपये टैक्स भी लग सकता है, लेकिन यहाँ पे कोई दिखा नहीं रहा है, ठीक है। तो ये सब जब कार्ड नंबर और एक्सपायरी डेट ईयर ये सब भरने के बाद आप जो है मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे, आपका पेमेंट हो जाएगा और आपको क्या करना है, उस रसीद का जो है प्रिंट आउट निकाल के रख लेना है। तो ये था पूरा प्रोसेस। अभी इनका कुछ त्रिपाठी जी का कोई कंफर्म नहीं है कि जो है ये करेंगे कि नहीं करेंगे, इसलिए मैं इनका जो है फीस पेमेंट नहीं कर रहा हूँ। बाकी सभी इनका प्रोसेस हो गया है, ठीक है। तो अभी इनका फीस पेमेंट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको सिंपली ऐसे फीस पेमेंट कर लेना है और फीस रिसिप्ट निकलवा के रख लेना है। तो ये था पूरा प्रोसेस। जल्दी से जल्दी आप इसको अप्लाई कर दीजिए, लास्ट टाइम का वेट मत करिए क्योंकि समय बहुत कम दिया गया है। हो सकता है आपकी पेमेंट अटक जाए या सर्वर डाउन हो जाए। निमी की वेबसाइट वैसे भी बहुत अच्छी नहीं है, तो जल्दी से जल्दी आप इसको जो है अप्लाई कर दीजिए। जो भी अपना चॉइस हो चॉइस करके आप उसको लॉक कर दीजिए। तो अगर कोई और अपडेट चाहिए तो ठीक है, या कोई समस्या आ रही तो आप मुझे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। कोई समस्या है तो रिप्लाई ज़रूर दिया जाएगा। कोई अगर वैसी समस्या आ रही है या खतरनाक समस्या आ रही है तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।